हलो नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आज की इस वीडियो में आज हम लोग रिव्यू करेंगे गॉलफर शॉट का ओके क्विक रिव्यू करते हैं जल्दी से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गॉलफर शॉट के पैकिंग की ब्लैक कलर का पैक है उपर और नीचे टिप पे गोल्डन कलर की लाइनिंग है और फर्स्ट लुक में आइधिंक ये काफी प्रीमियम फील देता है तो आइम रियली इ इनalo ने इस वैस्टिक की कारेक्टरिस्टिक जो है वह लिख रके है शबसी जो frar vidéos चेकर्श्टिक है इसकी कलर उने लिखा है व auf golden day गलिंट ऑ एंबर तो हम लोग जब झाराञ कि रियंग करेंगे की एग्सेट्लि वैसा है या नहीं स्पिर नोजब नोजब ये कहते है and just a hint of smoke, smoke भी चेक करना है, फ्लावरी नोड चेक करना है, और डार्क चॉकलेट, I think काफी इंट्रिस्टिंग होगा, okay, finish, persistent and slightly smoky, तो जो लिख रखा है, उसके हिसाब से, मेरा definitely excitement level जो है, वो थोड़ा बढ़ गया है इस विस्की से, okay, इसके ingredients को चेक करते हैं, नमबर वन, demineralized water, पानी, grain extra neutral alcohol, तो ये एक चीज है, जिसको की टेस्ट के टाइम पर फिर से हम लोग revisit करेंगे, grain extra neutral alcohol, okay, next है, Indian matured malt, और imported blended malt, मतलब imported scotch whisky तो इसमें डला ही गया है, इंडिया में भी malted barley से जो alcohol बनता है, उसको इंडिया में ही mature किया गया है, और वो भी इसमें add किया गया है, तो ये दोनों चीज है, ये अच्छी बात है, आगे फिर ये करते हैं, contains permitted natural food color, 150A, तो मतलब artificial coloring add किया गया है, naturally, जब भी आप grain extra neutral spirit यूज़ करेंगे, और जो बहुत ज़्यादा age नहीं होता है, तो उसमें coloring तो आएगी नहीं, तो आपको artificial color definitely add करना पड़ेगा, और एक चीज है, an added natural flavor, ये I think नहीं होना चाहिए, लेकिन जो मैंने आपको कहा, कि इसको हम लोग revisit करेंगे, grain extra neutral alcohol, जब भी extra neutral alcohol होगा, तो क्या है कि alcohol का अपना taste खतम हुआता है, तो आपको जब भी अगर whisky में taste चाहिए, तो कहीं न कहीं से तो taste add करना है, तो वो added flavor है, ये दो point मेरे को, दो point नहीं अच्छली, जो added flavor जो है, वो मेरे को थोरा सा निराश करता है, लेकिन पहले से कुछ धारना बनाना नहीं चाहिए, इसको smell करेंगे, taste करेंगे और फिर बताते हैं, open करते हैं, bottle, okay, good, काफी unique, काफी different, मतलब किसी दूसरे whisky के bottle से compare करना, मतलब वो, I don't think सही होगा, ये एकदम unique है, I think first time मैंने इस design का bottle दिखा है, ऐसा कहा जाता है कि, this is inspired by golf club, एकदम उसी के जैसा look नहीं है, but definitely उससे inspired look तो लगी रहा है, तो interesting है, interesting है, खुबसूरत है, good looking है, बहुत premium look नहीं दे रहा है, but definitely a different look है, इसलिए I like this, चलिए open करते हैं इसको, उसके पहले ये जारखन का plastic का sticky label, okay, बहुत आसानी से कैप निकल गया इसका, पोर करते हैं, 1050, इसके MRP है, रांची में, तो MRP के हिसाब से, इस slightly more than blender sprite, तो अब ये देखना interesting होगा कि, टेस्ट में भी ये blender sprite से slightly improved है या नहीं, चलिए इसको यहां रखते हैं, I think we should give one or two minute time, ताकि ये bottle अभी नया खुला है, तो ये whisky जरा सा इसमें से खुल जाए, और तब तक, I think जरा इसके packing पे और क्या information लिखा हुआ है, वो पढ़ना भी interesting होगा, अच्छा इसमें एक चीज़ बड़ा clearly नहीं लिखा है, add a drop of water to the whisky, to release the aromas and appreciate the full bouquet of the cooler sheet, तो ये अच्छी चीज़ है, ये कह रहा है, कम से कम एक दो drop इसमें water mix कर देने के लिए, ताकि इसका aroma खुल करके निकले और आप अच्छे से whisky को enjoy करें, naturally Indian whisky 90% लोग जो है वो पानी मिला करके ही या कुछ न कुछ मिक्स करके taste करते हैं, वो तो कुछ हमारे जैसे reviewers हैं जो knit try करने की कोशिश करते हैं, anyway इन्होंने लिखा है एक drop पानी mix करने के लिए तो वो भी हमलों try करेंगे, पहले तो as usual knit try करने का time है, और इन्होंने कहा था warm golden with glint of ember, तो warm golden और ember different light में actually different type का color feel होता है, but I think it's a nice color, अच्छा color है, अच्छा इसकी जड़ा consistency की अगर बात करेंगे हैं, तो यह काफी धीरे से नीचे आ रहा है, it means की इसकी body जो है, it is definitely a heavy bodied whiskey, तो यह रही color and consistency की बात, अच्छा legs पन रहा है, अभी भी धीरे धीरे नीचे आ रहा है, चारों तरफ से, जो की I think it's a good part, I don't know camera में आपको समझ में आ रहा है या नहीं, but here I can see very clear cut all the legs coming, down slowly, slowly, it's a good thing, okay, one more thing, अभी एक-दो दिन पहले दिवाली बीती है, तो आज भी लोग काफी पटाके यहां चला रहे हैं, तो वीडियो के बीच में I think उसका आवाज आता रहेगा, तो प्लीज उसको ignore कीजिया आप लोग, चलिए smell का time, और smell में इनका कहना है कि हलका smoke और dry fruit का smell आना चाहिए, चेक करते हैं हम लोग। surprisingly यह इंडियन विस्की है, blenders price के range की विस्की है, 1000 रुपे के range की विस्की, तो first जो एक expectation होता है कि इसमें एक alcohol का एक boom मिलेगा, भब का मिलेगा, वो मैं पहले तो वही खोजी नहीं कोजीश करना था, वो almost नहीं है इसमें, alcohol का भवका नहीं है, तो अब क्या यह scotch के जैसा smell कर रहा है, I think no, कोई भी वो smell इतना prominent नहीं है, definitely dry fruit का एक hint आ रहा है, और smoky भी है बट मतलब उतना prominent नहीं है, जितना prominent इन्होंने वहां पे लिखा है, उतना prominent smell में smokiness फील नहीं हो रहा है, बट definitely smoky है, चलिए बारी टेस्ट की, I think यह इस range का पहला विस्की होगा, जो इतना आराम से आप knit consume कर पा रहे हैं, काफी अच्छा mouth fill है इसका मुँ में भर करके आता है, और धीरे से नीचे जाता है, आपको थोड़ा सा warm feel होगा जब नीचे जाता है तो, लेकिन alcohol का कोई burn जो है, वो समझ में ही नहीं आया, फिर से एक बार देखते हैं, फिर आगे टेस्ट और बाकी चीज़ें को बाब करेंगे, स्वीट है, डेफिनिटली ड्राइफ रूट का अच्छा हिंट मिल रहा है, डाक चॉकलेट का भी हिंट है, थोड़ा स्पाइसी भी है, और आफ्टर इफिक में ज़्यादा ही स्पाइस का नूट आता है, बट वो बिलकुल भी ऑक्वर्ड नहीं है, जैसा कि नॉर्मल हजार रुपे से कम के, इंडियन विस्की में जो फील होता है, काफी बहुत कॉंप्लेक्स और बहुत बढ़ियाँ टेस्ट है, बियॉंड एक्सपेक्टेशन अभी तक का है, बाकी इसमें थोड़ा सा पानी मिला करके एक बार चेक करते हैं। नॉर्मली इस रेंज की विस्की बे पानी मिलाने के बाद अरोमा जो है वो पूरा सप्रेस हो जाता है, बट यहां पे आपको स्मोकी नोट जो है वो पानी मिलाने के बाद आई थिंग और उभर करके आ रहा है। येस, विरी स्मोकी पहले जो निट पे जितना स्मोकी लग रहा था उससे ज्यादा स्मोकी पानी मिलाने के बाद इसका अरोमा है अभी। टेस्ट करते हैं। इस रियली हाद टू बिलीव कि यह सस्ते रेंज का इंडियन विस्की है। अभी क्या है जो मेरे को समझ में आ रहा है। ग्रेन इक्स्टा न्यूट्रल अलकोहल तो इसका मतलब यह हुआ कि यह आइ थिंग दो तीन राउंड में डिश्टिल किया हुआ इक्स्टा न्यूट्रल जिसमें कि अलकोहल का अपना कोई भी टेस्ट और स्मेल नहीं है। पीने के बाद कोई भी बर्न नहीं है। आप आसानी से बहुत इसको कंजूम करते हैं। पानी मिलाने के बाद थोड़ा स्वीटनेस कम होता है लेकिन ड्राइ फ्रूट का थोड़ा सा हिंट ऑफ डाक चॉकलेट स्मोकिनेस बलकी और पहले से ज़्यादा फ्रील होता है आफ्टर इफेक्ट में हलका सा स्पाइसेज और अभी जैसे मैंने कंजूम कर लिया अभी खतम हो गया थोड़ा आफ्टर इफेक्ट जो मूँ में बाकी है उसमें आपको स्मोकी नेचर भी इसका समझ में आता है तो overall I am really very much impressed with this overall package and combination really good whiskey to try at this price point specially जहां पे की आपके पास blender sprite है और signature है और उसके बाद ये golfer shot definitely try करना चाहिए I hope video आपको informative लगा होगा अच्छा लगा है तो please like कीजे subscribe कीजे मेरे channel को मिलते हैं फिर ऐसे ही informative किसी और video में किसी और product का review करेंगे comparison करेंगे तब तक take very good care of yourself bye bye